हमारे शहर के पत्तकार जाग जाओ जिस तरीके से सुल्तान रिज्वी के उपर हमला हुआ उनको पीटा गया लोग समाज बीन बने रहे तो एक सीनियर पत्तकार 20 साल से उनको नहीं बक्षा गया तो तुम लोग किस खेट की मूली हो हमारे बाद तुमारी लोग की भी बारी आ हमारा समाज और हम लेकर हाजिर है कि आज आप लोग आए और काफी दिनों से एक मामला जो पत्रकारों के साथ चल्ड़ाया और पत्रकारों की विशय में इस शहर में एक नया माहूल बना जिससे पत्रकारों के उपर उपर उठाई जा रही है कि पत्रकार कब पार्टी बनने लगी और पत्रकार कब किसी सियासी या संगटन के लोगों का हिस्सा बनने लगे जिन पत्रकारों को पत्रकाविता करनी चाहिए शहर के या जो भी अन्य जो मुद्दे है या किसी पक्ष के मुद्दे या किसी संगटन के मुद्दे या किसी ऐसे मैलाव मंडल या किसी मंडल के मुद्दे जो लेके रास्ते पर उतरते तो उन दिशे पर हम लोग उनसे बुलवाना चाहिए कि हम को बुलना चाहिए इस पर भी बहुत सरे तिपने आजी इस शहर का सोपर्ण भी भी बहुत जल्ड पेश बनने लगे तो क्या ये सब चीज़ें सही है गलत है इस बात का खुलास है हम किसी को सही गलत या किसी को जालिम या किसी को भगवान मनने या नहीं बेटे हम पत्रकारे कोई मिठायवाले नहीं है कि किसी को मिठा घिला या किसी को तीखा जिला जो शहर में जो जीज़े हो रही है मुख्य मुद्दा क्या है कि सबसे पहले एक आंगोलन किया गया हम लोग बिल्कुल शरीद है वहाँ पर हमने वहाँ पर कवरेज की जो आंगोलन के बारे में मैंने एक हफ्ता पहले कि जो मेरे उसी हफ्ते के साफ्ताइक अख्बार में लगाया भी साच होता था हम लोग भी तो इस शहर के रहने वाले हैं आप लोग भी जो चीज आप लोग फेस करें इसको आपको बोलने में क्यों इसकी चार्ट कि आप लोग किसी मेता उसे दब करें क्या नेता हूं कि आप लोग कुछ ले रहे देरे जो आप लोग नहीं बोले तो हम लोगों ने भी उसमें नाज आपा घुलंदाज है वो फ्रैंट को थी और उन्होंने भी मतलब करें इसको अापन कबरेंट्र व्हां कहीं मुद्धे थे उसमें मुद्धे इस उसमें डिगास के मुद्धे थे ञिंदक फूंस कि मुद्धा किया थे में मुद्धाे मुद्धा ने अई 2000 की धिवार milliards कोई लेना देना नहीं है यहां पर कि कम लेने की ना हमने सूरत देखी ना कभी हमसे जिन्दकी में उस्सें पोल्के बात की और नहीं हम लोगों सब्सक्राइब करें लेकर यहां सब्सक्राइब करते हैं कि हम लोग उसने बिल्कुल शरीक है हमारे उपर गलत इल्गाम लगाया गया और जोटा केस के पहले चोटी गटा पहले एक केस बना वो केस यह बना कि सुट्राइब उस जगे में हमला हुआ और जिस वक्त वहां पर कारवाई के लिए जीटी भी आई तो दूसरी बार पत्रेगारों के उपर इस पहले पी तीन पत्रेगारों के उपर इस यह बना कि शायद आए तो इसके पहले जो है अधिस सामदार साफ और मोहमेद टीवी के अश्डल और लाग मोहमेद यह तीन लोगों के उपर भी जो है ऐसे ही कुछ मावले की वह यह ताजिश है तो उसके बारे पेसर वह अगर यह ताजिश है तो फिर वह की ताजिश है अभी मुद्दे पे रहते है वन यह पूरा विवात जिया है आप लोगों के खंणी बन गई उसमें तो क्या पूरा वाज़रा है जरह सर कैसा है सार इसमें कि उसके एक रोज पहले हमारे साथी पतरकार साथी अन्वर शीक साब इनके घर के अपर कारवाई थी और वो घर को पूरा तोड़ा रहा जैंकि वो ली सेकेंड दोस्त हमारे पर खंड़ा इसमें यह दिवार का मामला होने से पहले हम सभी पत्रगार यहां पर मैरे कहल में ज्यादा तर लोग मौझूद है हम सभी पत्रगार गुम्रा प्रबाक से मिती गह थी और सर आप भी थे उसमें तो हम लोगों को जाने का मक्सद यह था कि अधिकारी को पूछे सालूंगे साब को और जो सावी साब को कि आपने लग्कियों पर कारवाई की तो क्या शिकायट थी और किस बिना पर आपने कार की तो उसके बात मामला इसा होगा कि ने जो बनाई है लेकिन वहां से जब आम लोग वापस लोटे तो मामला इसा हो गया कि हम लोग वहां उस दीवार के लिए जो सरासर जुट वाते हैं वहाँ पर ना कोई दिवार की टॉपिक निकली और ना ही वो बिलकुल सर्वेलेंस में और कैमरे भी लगे हैं हम लोग ने ना कोई दिवार की बात छेड़ी ना कोई शेहर के कीसी हमने मुझ्जे पर बात भी सिर्व अनुवर भाई के रूम के तालुक से बात हुई और उसके अलावा और कोई बात हुई आप में जाधर कर दो जाते बात हुए तो उनको ने राइटिंग में नहीं बात हुए थी वहाँ पे हमारे सेनियर पत्रकार लोग मौझूद थे और भी लोग थे हम लोग सब जा पर दो दाई के जिवाद बनेगी जी कही घवरे कई पत्रकार अब हमारे लोग सुन रहे तो उसके उसी दौरां पे वो जो धरना कहे रहे हैं शायद अबर नगर ना कर नायए वह उसकी बात हुए पुरा पुलाओ ना भी जमच में आ रहा है कि आप लोग टेखना चाल चा कि ना इसमें दारुलपला की दुकान का मामला था, ना दीवार की बात थी, और ना डायमेंड के पार्टिंग की बात थी, एक गुमराह किया गया था हम लोगों को, बिल्कुल किलियर बोल रहो हूं, उसको अन्हेरे में रखा गया था, कि यहां की जंता परेशान है, डायमें और जब वह वक्त आएगा, तो यह लोग उतर जाएंगे, हम लोगों ने यह उमीद भी जताया था, हम पत्रकार हैं, कोई जोतिस नहीं है, कोई बाबा नहीं है, कोई अंतरियामी नहीं है, और हमको पूरी उमीद थी, कि हम जंता की लड़ाई लड़ रहे हैं, जंता हमारा साथ देगी, लेकिन, जब वह वक्त आया, हम लोग धरने पर बैठे, और उसके बाद में खबरें भी परकाशित की, और इसका जिम्मेदार हमने शानो पठान को माना, और शानो पठान के खिलाब मैंने निउज चलाई, इसमें कोई शक नहीं, जो चीज सामने नदर आ रही थी उसके मताबिक, तो हमने जो है, जो निउज हमने चलाई चैनलों पे, जो मैंने एंकरिंग किया, तो वो थोड़ा पत्रकारता से हट कि था, कुछ ऐसे शब्द बोले गए, जो पत्रकारता में नहीं बैठ था, हमने जैजबात में बोला, लोगों ने उस पर आप्जेक् अब इस खेट परकट को ये उड़ा जा रहा है कि सुल्तान इस भी बिग गया, सुल्तान इस भी बंगले पे चला गया, सुल्तान इस भी आवाज साथ कहां चला गया, वो रोगों है, अब आप बताने की ज़रोब रहा है, कोई जरूरी नहीं है कि उनका नाम लिया जाए, इसी वाजी थे आपने कहा कि भूरा किया गया तो कौन से आपने कोई बात किये दिखो इसमें एहमद नेता भाई की बात है उन्होंने एक डारेक्ट जो है रफिक भाई कि आफिस में बैचे हुएते और पत्रकार साथी बैचे होते रफिक भाई ने एक ही सवाल किया कि एहमद भाई आप ये लड़ाई लड़ रहे से ठीक है बड़े जजबे से लड़ रहे से अथी लड़ाई थी लेकिन इतना जजबात में आने को और इस ताल बाकी है इसलिए हम दबाओ बना रहे थे कि वो पैसा हमको मिले और यही बात उन्होंने आवाज साथ के बंगले रूट करें को तो ऑड़े रहे इसरा लागा धिल्य हो जा है देखें के लड़ाई स्थिया थे और जो हमारे साथ पतरकार सामटेइटे की and कलेंद न्हेंद हो नुड़ाई बाढ़ डहाए मैं दरने वाला नहीं हो जड़ाबी हम शहर की जंता को सलाम करते हैं भले ही उन्होंने मुबाइल पे और कमेंट से हमको सहरा दिया लेकिन जो उम्मीद थी कि जो उतरेंगे जिनके लिए लग रहे हैं तो वह ठाए ठाए फिस नजर आया वहाँ परता चला की फला होतल वाले से लिए है पीस हजार रुबिया और उन्होंने पाखायता जो है यासर बाई अंगर बाई शुल्टान बाई ने बताई यह बाते रखी उसके बिना पर क्या कहता है अब सेमद है या या यह बात हम लोगों ने सुनी है मत देता कि वूसे बात सुनी हमने अवाट साब के बंगले पर भी और इजर आपके ऑफि अब बाई ने बाई पर इसमें लेकिन उन्होंने अपने मूर से बोला है वह फुर्ट पुलिस पिस्टे संगे या था यह लोगों ने पताया है यह वह ने देखा नहीं हाँ हाँ हमें बिल्कुल आप गलत है बिल्कुल गलत है अपने को एक पैसे से और वहाँ कोई ना देना ने और उस दोरान जो हमने चाय भी पिया है जो शरीद भाई है पला होतल के मानिक कसम खाके बोलते हैं जबरदस्ति उनको मैं पैसा देता था कि हम जो बोलते थे पैसा मत तो हमने खान नहीं ना जायज हो जाएगा मैं ऐसा बगए पैसे का चाय नहीं प्यूद्धान भाई जो आप शाड़े शे लाग की बात कर रहे ह और तीन बजे उनको सानु पठान के बंगले पे बुलाय गया था अगर उनको शेटिंगी करना था हूं बंगले पे ले सकते हैं पैसा यह वहाँ तो इस बात के गवाह हमारे रफीक भाई है रफीक भाई बता सकते हैं कि और पाहिम भाई भी है ना 10 लाग की बात हो इना 10 कि बात हुई पिर आगे कारवाई होईगी सिर्फ आप दो से तीन दिन रुप जाओ तर आप लोगो गुम्रा करने की वज़ा किया थी किस लिए गुम्रा किया थी आप लोगो अपना पैसा निकालने के लिए बाई जो मुझ्झे उनको दरने में रखता था वह आप भी पब्लिक की नजर में बिल्कुल सही था उनका जो मुझ्दा था पब्लिक को दिखाने के लिए बिल्कुल सही था बिल्कुल सही लड़ रहे थे लेकिन इसके पीछे का राज कुछ और जैसे लिए आप से भी मैं कहना चाहूँ यह से आपने लोग सानु पढ़ान के आपने जो अपने पत्रकार साथे हमको तकलीफ हुई कि हमारे उपर हमला हुआ है वो वीडियो बना ऐसे वक्त में किसी कोई पत्रकार साथ ही मारा जाये तो वीडियो तमासा नहीं उसको बचाने का जो है मौदू होता है जो वीडियो यह आदा हुता है जुसान भाए हमधी वहांसे पूदा है देखियो दोने जरूरी था है जुसान महाँ ने माभी मान ली तो फिर वह बातुरिका क्या काम किया या दमी ने कि अपनी गलती कबूल किया कि उनको वहां पर पत्रकारिता करना चीज था, अब पत्र बार्शा का इस्तमाल नहीं करना चीज था सब्सक्राइब करें हम लोग वहां पर कोई हमको बचाने आने वाला नहीं है लोग से तमाजबी बनेंगे लोग से एक स्पेस्टेटर बनेंगे बिल्ड जमा हो जाएगे और हमारी रिकॉडिंगे मैं उपर आ रहा था तो मुझे शानवाद है शानू पड़े इनकी सतुर्य इंबाल से तारूल बना में इनकी नैशनल केवल के ओफिस है उनके कहने के मुताबिक उनके तारूल बना तो थो था है कि मैं नौ दुखाने और पांच मकाने अभी यहां उचाने से पहले हमने इस विल्डिंग से पूनो बिंग से इसने में हमारी दुखानों राफ़ी से किसी ने सिग्निचर नहीं दिया है तो यह जो दावा किया जाना है कि लोगों ने वार की सिग्निचर दिये तो इसी बात का मतलब जो क्या बोले मलाज को ले हमको एक शुक्त ही हमारे लेकि अप किड़ गया जिसी अमने कदम भी ने डाली सुल्टान बै आप तेनों जो है शहर के वरिक पत्रकार है और काफी अन्हों रखे पत्रकार तका तो आप लग कैसे किसी के बैकावे में आगे बैकाव में कि आपको हमारा साथी है और हमको विश्वास में ले रहा है आप बोलिये कि चलीये सुल्तान बाई वहां पर हमारे साथ बहुत बढ़ा कांड हो गया है हमारे साथ किसी ने धोखा दिया है आप हमारे साथ चलिये तो हमको क्या मुदून किया आपके दिल में क्या है तो आप तो बजगे हमको कुछवा दिये जिसे अभी आपने कैसर भाई का दिखर किया वह उन्होंने भी पुट लेटरोटी दिया था और जो अमद लेटर दिनेशन के आपने भी बात कर रहा हूं उनके पास सीनिकर पर घृटर को से जगा रहा है उसमें कम से कम नाईजी फाई हो होँ ऑ आइडका आवर आई आपने विजश में गिशा है आपने भी आप अध्यमें नमबerson को सीह winner नबरूर성 ड़न ही साहिन क्वें प्रफिश्ट पत्रकारों का सबका शुकर गुदारू कि आप लोगों ने यहां पर आकर वक्त दिया में मस्ता मैं आपको बताना चाहता हूं ना इस मामले में ना जिस्कों गाना खुछ भी नी और अलंदुल जाशिवा एल्दा कि में किसी से ड़कता भी नहीं में आपको जब चार तरी को जब आंगोलन का प्रोग्राम रखा गया था तो हमारे सामने कुछ शहर के समझ्याओं को रखा गया था कि देखो भाई ऐचा ऐचा यहां पर बरसात होती है ये तो लोगों के खरों में पाझनी जाता है दुखान में पाणी जाता है इस तरह से शहर के हाला पई Hotpat अधूर ये सडके अधूर ये इतने साधों से अपने शहर का काम चल रहा है लेकिन आख तक के कोई कम आप पत्रकार में हम लोगों को समर्त हो तो थूचाए है करने के भार करने के बाद हम लोगों को पता नहीं थी कि इसके पीछे का मकसद क्या है इन लोगों का करने के बाद में जब सुल्टान भाई पर हमला होने के बाद जब हम लोगों सब जब आवार साब के बंगे पर गए तो वहाँ पर जाकर बैखे कुछी तेर बाद आवार साब आए आते शाथ ही उन्होंने पजलैंटो सबसे हाद चोड़के उद्किया कि जो भी हुआ तुम अब ख़डास करो किया मामले को सुल्जा मैं एक दो ती निन का वग्दों में सुल्जा देता हूं और मामला किया तुम लोग इतना घुसा की होई क्या बात हुई तो आमद नेता साथ के जो अन्फास के जैसे होता कि अवार साब बता ही है उनको चाहते है तो बोलते थी कि अ अब बताए हमारे शहर की समझे अचीची समझे सरकी अधूरी यह सब अधूरा काम अधूरा चल गा है हम लोग के अच्च्छ पर आवाद ने उठा से लिए लिए उनकी जबाद निकलना तो उससे तेम हम लोग भी कुछ देर के लिए मतलब एक दम हो गये कि यह मामला तो तो शहर के विकास से मुद्दा चल गाता और यहां अधूरा निकल रहा है कि शानू ने अभी तच्छ हमारे शारी शेला तुप्या देनी अब वो शानू पजाम क्या इनका क्या देन देना तो खुला से शानू आई कर सकते हम लोगों तो अंदर की बाद पता नहीं है और तो यह भी सुनिना है कि पांच सल से इन लोगों का पैसे के लेंडिन की कुछ वो चल लगी है क्या समझें उसके बाद वहां से आने के बाद में कि दूसरे तीसी दिन रफी भाई ने भी बुला ऑफीस पर सबको कि बाए अच्छे मानना कि उसको सुन्दा को इसा बच्छन लोगों को दिखाया कुछ आ रहा है और यह मामला कुछ और है आपको मालूम है आप लोगों के वज़ेते आपी मिस्गाइड ने हुए सभी पत्रगार साथियों ने साथ दिया लेकिन शानू पठान पे दबाओ बनाने के लिए यह सब हत्कंदा था कि शानू पे इतना दबाओ बना दो कि वो फटाज से सारे छेला रुपिया निकाल दे और उनको इनेक्शन भी लंडा था इसलिए हो लोग शानू पठान के अ सब्सक्राइब के लिए उनके लिए फिर मैं मैंदान में उत्रूंगा और जिनों ने हामला किया है उनको तो अनला ही आदमी नदारूल कानूनी से उत्रा ना कोई डामेंड की बीडिंग से आया कोई नहीं आया और यह आपको बता दूए यह अंदर अपी कुछ दिन आप सुनेंगे कि जिन जिन लोगों से पैटा गिया लिया वह लोग खुद भी आप लोगों से संपत करके वो लोग भी अपने बाइड जिन जिन लोगों से दुकान वालों से जिन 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 से जितने पैसे लिये गया या मत दोता और उनके बाइस में जो ही लिये पैसे वह भी आप लोगों के सामने सचाई बहुत जंद आने वाली इन्शादला नहीं कि अब शहर में फ़दा क्या हो नहीं है अईसा नहीं है हमारे शहर के आंदार और ग्रह निमान मत्री जिसेंदा आवाट पाहम ने बोल दिया है तुलतान भी जड़ा खामोश रहो और इस पर हमला हुआ है हमारे उपर पूरा वीडियो इसका वाइरल हुआ है प्रेस काउंसिल आप इंडिया में चला गया है वहां से आडर आएगा यह फाई आद दर्श करने के लिए लेंगिन जहां पर सुनों की बात आती है ठीक है वो लोग भी आन कैमरा आदर के माफी मांगते हैं तो ठीक है ने तो फिर इससे हम पीछे नहीं आटेंगे हमला करन वाले घ्जादा खुझ नहों कानून के लिए जो हजारे संपरकार संक्षिता कानून है और माइब कांसिव प्रेस का अटिए रचे हैं मिलारेगा यह मुद्न है ऐसे प्रेस आटन डिया में सेड़ा ड़ी में हमारा नाम है हम ने स्वितरांन देब्स अओ सबहरित हम और्ल काफी मेरे पट्रगार भाईयों को धेख रहा हूं नियूर्इ जून तो बगगदे मेरे जासी काहँ मतलब मेना तर्जुर्बा बोलतातो automat प्लाए जा रहा है। मालखी घाली है फाइल भी हो गई और दर माती भी माँगें। कि कि इस दिन पुलिटेशन में आपके दिश्श कित्ने पत्रकार थे। अगर तनमंधन से साथ देने वाला तो खाल था तो कोई रफीक कामदार और भी हमारे जो है रफीक भाई तो तीन बजे रात तक मेरे साथ में थे और भी दूसरे पत्रकार आये अपने समझ भाई भी थे प्रशाइन भी आये हुए थे लेकिन जो एहम भूमका थी वो रफिक कामदार थी और पहीम भाई भी आये उन्होंने भी जो है मतलब सहरा दिया आये वो हॉस्पिटल में और भी कई पत्रकार आये लेकिन जिस तरीके से उमीद थी कि इस पत्रकार साथ देंगे वो ना उमीद जाहिर हूँ बिल्कुल किलियर भोल रहा हूँ उसको चाहे आप लोग निंदा समझ लो बुराई समझ लो या कुछ भी जो बात है अपिल्यूरी है निंदा जाने दीजिए आपसे का निदा करें पुस्ता कुस्ते का वेजी यह मुब्रा के पत्रकारों की हनत है तो पानी म पाकाईगा जो यह कहा गया हमारे साथ 2 से 3 बज़े रात तक रफिक भाई से हमारे लोग की मदद में थे यह पाई यह चाहत भी चुले जब हास्पिकल में थे जब पुलिस इस्टेशन हर जहा साथ में और एक बापने आप लोग आपके चैनल से लोग आपके पत्रकारों क में जारी थी अगर मैंने वो रुगवाने मैंने मेहनत की मैंने अपर उसके लिए तन बन नत रास्ती लगा के मेरा काम चोड़ करके मैंने इसको सेव किया तो गल्ती भाषा की सुल्टान भाई से हुई और उसके वाल यह तीनों जैसा भी दावाब करते को इसने पुला सा क किया तो उसके वहने अगर इसको बचाने का काम किया और मैंने क्या किया और मैं आप लोगों से जरीए से बात अवाम तक भी पहुचा ना चाहता हूं कि आज हमारे शहर में रफीद भाई ने जो शहर के समोचां को लेकर जो आवाजे उठाई है जो जिन जिसके लिए इनो आज वही रफीद कामदार जिन्होंने हम लोगों को दिल और जांट से हर तरह से हम लोगों के लिए और आप जिन्होंने जो पुर्वानी दिये जिसे हम जिन्दगी वर उश्याला तला हियाब रखेंगे हमारे आइसे टेम पर जो रोल आदा किया एक बड़े भाई का भी पत्रकार होने का भी पत्रकार जाग जाओ जिस तरीके से सुल्तान रिजवी के उपर हमला हुआ उनको पीका गया लोग समाज बीन बने रहे तो एक सीनियर पत्रकार 20 साल से उनको नहीं बख्षा गया तो तुम लोग किस खेट की मूली हो हमारे बाद तुमारे लोग की भी बारी आ सकते हैं इसलिए एक जुठो मजबूत बनो तभी जो है इसी में भलाई है तभी हम भरक नेताओं से लड़ पाएंगे और समाज के भरका साथ मिटा पाएंगे सदाकत अखबार सिर्फ अखबार ही नहीं आपका दोस्त भी है इसे पढ़िए और दोस्तों को भी पढ़वाएंगे ताजा अपडेट के लिए देखते रहें सदाकत न्यूज नेटवर्ड हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए